नमस्कार, आपके साथ मैं हूँ दीपिका। मलाइका रो रही थी अकेले में, हालाँकि जब वो माँ के साथ थी तो उन्होंने अपने आंसुओं को कंट्रोल करने की कोशिश की, लेकिन जब जब मलाइका अकेली हुई तब मलाइका की आँखों में आँसू भी आ गए और कल लोगों ने भी देखे। मलाइका जितनी बोल्ड है उतनी ही बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है और सब जानते हैं कि मलाइका ने हर मुश्किल का सामना किया है, चाहे उनके माता-पिता का डाइवोर्स हो जब वो 11 साल की उम्र में थी, चाहे उनकी माँ की शादी हो, सौतेले पिता का साथ हो, या फिर उनकी खुद की शादी हो जिसमें उन्होंने काफ़ी सारा सफ़र भी किया, उसके बाद डिवोर्स भी हुआ, लोगों ने ताने मारे, उसके बाद अर्जुन के साथ रिश्ते में आई तब भी उन्हें काफ़ी ताने मिले कि अर्जुन उनसे काफ़ी छोटे हैं। मलाइका ने हर चीज़ को हिम्मत के साथ उनका सामना किया है। लेकिन आज जब पिता चले गए और मलाइका अकेली थी, माँ के सामने तो नहीं, लेकिन जब वो अकेली घर की ओर जा रही थी, कार में बैठी हुई थी, तो मलाइका रो रही थी। हालाँकि उन्होंने अपने फेस को कवर करने की कोशिश की हुई थी मास्क के ज़रिए, लेकिन फैंस को सब कुछ नज़र आ रहा था कि मलाइका अंदर ही अंदर टूट गई है, क्योंकि उन्हें भी ये लगा नहीं कि उनके पिता इतना बड़ा कदम उठा लेंगे। एक दिन पहले उनकी बहन अमृता अरोड़ा घर पहुँची थी, माता-पिता को बाय किया था, खाना भी खाया था, मुलाकात भी की थी, सब कुछ ठीक था। हालाँकि ये मालूम है कि उनके पिता बीमारी की वजह से ठीक फील नहीं कर रहे थे। उससे पहले भी 9 बजे से पहले जब ये हादसा हुआ, उससे पहले भी मलाइका अमृता से बात हुई थी उनके पिता की, तब भी सब कुछ ऐसा नहीं लगा कि वो कुछ ऐसा करने वाले हैं। लेकिन उसके बाद जब अगला कॉल आया तो पैरों से ज़मीन खिसक गई मलाइका की। और यही वजह है कि मलाइका जब कार में बैठी हुई थी, घर की ओर जा रही थी, अंतिम विदाई देने के बाद अपने पिता को, तो आंखों में आंसू थे और उन आंसुओं को पोंछती हुई नजर आई Malaika Arora. मुश्किल वक्त है मलाइका के लिए। मलाइका को कभी इस तरीके से टूटते हुए किसी ने देखा नहीं है, तो लोगों का दिल भी टूट गया है मलाइका को इस तरीके से देखकर।